कि हेलो एज्टूरेंट मैं मुना खुमार और आपका चैनल के लिश्ट्रीप पर फिर से उपस्दित हो विया हूँ आज आज अमन्लभस्म और लाउन के कलास हैं इससे पहले ऐखिडियों के कलास हो चुके हैं और अपकी तैयारी संपूर्ण तैयारी हो सके और एक्जाम भी आने वाले हैं तो आपको पढ़ना बहुत जरूरी हो गया है मैं आप ताइम मत गवाए और देखार चीजों के पढ़ने में मत अुलजिए जो पूल Weekend में आता है वह पढ़िए जो जो पूल być जाब में सवाल आता है वह पाई फालतू के चीज़ें कभी मत पढ़िये वारतिना है कि पूर के नाम पर यह पुछता है उसको उठा हमारा सिल्वस न्यू सिल्वस है बाबो उसको उठाए जो सवाल करता है और आपका 110 परसेंट एक जायरिजल्ट इससाल रहेगा ज़्यों मैं दावा के साथ करता हूँ कि जो मांगे सो पढ़ो फालतु के के एक भी की मत पढ़ें थीक है तो इस तावसे 25 विडियो मोरी कर लो ठाकि आपके ति किमेश्टी पख्राइब कमांड कर रहते और मैद का, 14 वीडियो मोई पढ़ें का 14 विडियो प्ण पर हूँ जरूरी कर सक billion के पशिए साम में लाइव कलास लेने वाले हैं जहां पर फिजिक्स और के मिस्टी के टेष्ट होंगे तो यह बहुत ही जल्दी वाला क्लास मिंस्वत करिये गाब यह बहुत पता चल जाओं ऎके कि अभसे शूरू किया वाला हूं आपका तो वहां पर भी जरूर आईएगा बाबु ताकि आप जो पढ़ रहे हैं उसका इभाइस कर ले तो बाबु सुरू करने से पहले मैं आप से चाहता हूं कि आप अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दिजिए और अगर रेगुलर हैं तो अगर इसब रहां है यहां है पहरे घ्लाएं के बारे में पढ़ते हैं अब दो होता क्या है उसके बारे में पढ़ते हैं जो जल में घुल कर हाइड्रोजन आइन देता है जब पानी में अम्र को घुलते हैं तो उसमें के हाइड्रोजन आइन देता है यहां देखिए यहां पर हमें यह चीजें प्राप्त हो रही है तो हम कह सकते हैं कि वह बंदा कती है हाइड्रोजन जो दे रहा है वह अम्र है जो आपको हाइड्रोजन आइन दे रहा है वह क्या कहलाएगा वह घुल क्या कहलाएगा तो यही अर्हेनियस ने कहा था आरहेनियस ने कहा था कि वह पदार्थ जो जल में घुलकर हाइड्रोजन आइन दे दे वह पदार्थ जो जल में घुलकर हाइड्रोजन आइन दे दे उसे हम कती कहते हैं आमल कहते हैं तो आरहेनियस ने कहा था कि जब कोई प्वदार्थ जल्वें भूलता है और वो हाइड्रोजन आइन देता है तो उसे हम आमल कहते हैं बात के लिए तक समझे लेजे बाव उसे ही हम क्या कहते हैं चलिए बोलेस्टेड बेगानिक था बाव बोलेस्टेड उसने भी यह बात कहा था सुन्य क्या कहा था अमल वह अनू आथवा आयन है जो प्रोटाउन देने के छमता रखता है यह बोलेस्टेड ने कहा था बावो यह बोलेस्टेड ने कहा था तो देखिए अम लोग को जब तोड़े है इसको प्रोटाउन है यहां पर चॉटाउन है यहां पर बनाया है इस नियम को बॉट्रेश्टेड कहते हैं बनते हैं इसको जो होता है इस तरह से आप को सकते हैं अब आ जाएए बाबू अमलकी बारे में पढ़ते हैं अमल के गूंड के कुछ बास जा चाने तसके अमल के बादें आपने जेना की अमल रिने जिसमत पत्र को क्या कर देता है लाल कर देता है तो जो भी अमरे वह लिटमस पत्र को लाल करता है अगर कोई नीला है ठीक है जुँडिशी पत्र को लाल कर देता है चलिगज यह पीडिया पक्रुपिक कैसी आप नील मास पत्र को लाल कर देता है किताब उचे है इसमें लिखा है ठीक है लेकि से सही में एंसर वो जाएगा पैले तो लिट्रमस पत्र का रंग क्या होता है याद रखेंग मावूं क्या होता है याप जाएंग सब्सक्राइब सब्सक्राइब को कहां से प्राप्त के जाता है लाइक प्राप्त करते हैं लिटमस पत्र को और वार्ण कैसा होता है तो बैग नहीं होता है और दूसरा बात लिटमस पत्र एक सूचक क्या है जो बताता है कि कौन अमल है कौन छार है ठीक है नेश्र देखिए बाप अब देखिए यहां पर बात है अमल के गूंड का ठीक है बात है विदु का सूचा लगाल लिए विदु होता है यहां का सूचालक होता है आप अपो सूचालक होता है मैं तो टेऀर होता है इससे परवाहिद करते हैं करते हैं इसलिए हम लोग करते हैं विजुद का सुचाल करते हैं चलिए नेक्स्ट देखिए वागु को रहा है करते हैं यहां पर हम बात कर लेते हैं यहां पर सब्सक्राइब करते हैं यहीं सब्सक्राइब बढ़े नहीं है आप चैनल बढ़े रहा है वीडियो का लाइक करना दूख और लाइक करो और प्रसक्राइब कर वाओ इस चैनल को ठीके चैनल जितना सब्सक्राइब होगा उत्तर आपको बेस्ट और बेस्ट तरीका बताएंगे आपको इतना हीरो बना तुक्षिंग में अब यहां अब जाए तो यहां यह चैनल गया है यहीं चैनल होता है तो जब प्रसक्राइब देखना रहा है तो है पूरा का पूरा सब्सक्राइब करना मत भूलो ठीक है यहां देखो अम्ल धातू अम्ल धातू कार्बोनेट अविक्रिया करके करता है यहां देखो अब चार्बोनेट अविक्रिया करके लवन देता है अब तो लव अब चार के बारे पर जानते हैं आपको बताते हैं वाद तो यहां देखो कि यहां पर यहां पर माल देख अचेसी यहां भावजया सब्सक्राइब को जानते होंगे को ती का लाता है लावन कहलाता है तो सभी को क्यों परक्रिति करना किसी सबस्तू का संचरू करना जैसे पेट बहुत जाता है था पेट में गरस्ट बने लगता है तो इसके लिए खाते हैं एंटासिट नामा के दवा खाते हैं जिसके कारण हमारे पेट का अमलियता हो जाता है जिससे हमारा क्या हो जाता है सब्सक्राइबिदा खाता है जिसके कारण हो जाता है जमास करते हैं तो हमारे मुव में क्या होता है तो हमारा पेस्ट हो होता है जो होता है खतम हो जाता है तो इससे लिए हम इनो का उप्यों करते हैं वा समझना आगया ना बाबू ठीक है आप आम खायोंगे नीम्बु खायोंगे सेयो खायोंगे ठोही खायोंगे क्योंगे इमली होंगे इसाब इसे कटी और यह पदार्त है तो हुआ कि आगकि मैं कुछ पदाष्ट ले लिया हूँ जो अमला जिसमें पाए जाता अ। है तो यहां पे पढ़ात है और यहां पर पास्तिति आ तोुछ यह वह पढ Spaß within जो और सब क्या और है और उसमें कौन से अम欸 यहां पर मैं साड़कर कर राज है तो चलह lens propri को सामल है सिट्षी कर रहे हैं अगर क आप्स कबक सुधा कर रहे अगर आप अगर आप दही के बात कर रहे हो तो इसमें लैटी कमल पाया जाता है लैटी कमल पाया जाता है अगर आप हमासे हमारे पेट में कौन सामल पाया जाता है कौन सामल हाइड्रो को पाया जाता है और अगर विटामिन C के बात कर रहे हो तो विटामिन सी में स्कॉर्वी कमल पाया जाता है ठीक है विटामिन सी में कौन साम पाया जाता है ठीक है याद रखना है लाद चिटी लाद चिटी में कौन सा पाया जाता है जो कोई आप दोस्ता जैसे क्या हुआ लाद चिटी हो गिया इसमें के इसमें का पाया जाता है सोडा वाटर में कौन समल पाया जाता है तो याद रख रहा है इस बात को चलिए आगे देखते हैं वाबू ठीक है नेक्स्ट यहां देखेगा अब पढ़ लेते हैं हम छार की बारे में पड़ते हैं तो च्रक्या होता है तो आरहनीयस के अनुसार अचाहरा कुवाप दार्त है जो जल में घुलकर ओइज आयन देता है हाइड रोक्साइड आएंद देता है उसे हम शार कहते हैं पहली सुनिए तो आर्वीनियस के रुसार चारवां पदार थे जो जल्ड में घुल कर हाइड्रोजन आइंद देता है छारा काल आता है अब यहां पर देखिएगा एने ओएच जल में भोले के बाबू तो यह क्या बन जाएगा इसके चलते हमें दोनों क्या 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 सकते हैं चार कर सकते हैं जो भी पराद जल में घुलकर और यह आयन देगा हाइड्रो औक्साइड आयन देगा उससे हम कभी कहें चार कहेंगे क्या देना चाहिए अगर वो और यह दे सकता है तो हम क्या कहेंगे चार कहेंगे ठीक है अब यहां पर बोर्ट्र नेस्ट नमक बैगालिक उन्होंने कहा कि छारक वहां अनु है जो परटॉन लेने की छमता रखता है अगर यह अमल होता तो परटॉन देने की छमता रखता लेकिन यहां कथी है चारक है तो चारक है तो यह देने के चमता नहीं लेने के चमता रखता है यहां देखिएगा बाबू छारक है और यह कतियरा रिवर्सिवल कर दीन नानिक को नीला कर देता है ऑजास ग्रांकि यानल लित्मस निजन कर दिखाय तकस्थ कर देदी झान कें वहीं K कर देता है जैसे अमल का पर्भाव था को लाल कर देता है वो इसा ही यह जो होता है छार जो होता है बागु लाल रिट्मस पत्र को नीला कर देता है ठीक है तो याद रखना बागु अमल क्या होता है लाल रिट्मस पत्र को नीला कर देता है ठीक है रिट्र मस्पत्र को नीला करता है याद रखो वह इस बात को चलिए हम बून पहुंढ लेते हैं चार बिदुत का चालाक होता है यहां पर लिखा है चार बिदुत का चालाक होते हैं इस धृ सूनिए दुसरा चार तो आप जानते हैं कि छार अमल से विक्रिया करेगा तो लाउन और जल देगा जैसे ही आप देखना लिजिए पहले भी देखा अभी भी देख लेजिए यहां पर यह चार है वाव मालेजिए कि यहां पर है तो यहां पर होता है जल में बिलाइचार को चार को चार करते हैं जल में बिलाइचार को चार करते हैं आप इसको नेक्ट टोपिक एक गो और देख देख देजिए छोड़ा सा टोपिक है बागो एक लाइन का हाँ आ देखिए एक वाट से लिखे आए बागो यहां पे जो सभी छार भस्म होते हैं सभी छार भस्म होते हैं परंतु सभी भस्म छार नहीं होते हैं सभी भस में चार होते हैं, पर उसी को हम क्या करते हैं, चार करते हैं तो सभी नहीं घूल पाते होंगे चाहे नहीं घूलते हैं जिसके कारण सभी भस्म चार नहीं कालाते हैं परन्तु सभी चार भस्म होते हैं इस बात को दिमाग पर रखना है बाबू कि जो जल में घूल जाए जो भस्म जल में घूल जाता है उसी को हम चार करते ह जो भस में जल में घूल जाए जल में घूल जाए उसे हम चार कहते हैं जो भस में घूल जाता है जो भस में घूल जाता है उसे हम चार कहते है ठीक है तो यहां उपने देखा की यहां रहता है अगला वीडियो में ठीक है तब तक चानल को सब्सक्राइब करें और देखते हैं पिछे के वीडियो